नमस्कार दोस्त, मेरा नाम रुपेश और आप देख रहे हैं general public seva. दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि ऐसी योजना के बारे में जिसके अंतर्गत अगर आप अप्लाई करते हो तो आपको फोकट में तीन हज़ार मिलेगा। हवा में तीर नहीं छोड़ रहे हैं दोस्तों, सब कुछ इस वीडियो में प्रूफ दिखाएंगे। पेमेंट जो मुझे मिला हुआ है वो प्रूफ दिखाएंगे, कितना पहले मिलता है कितना बाद में मिलता है, सब कुछ बताएंगे, ठीक है। तो प्लीज़ दोस्त वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। बिहार सरकार का ये योजना है, जितने भी बिहार के निवासी हैं सभी लोग इसमें फॉर्म को भर सकते हैं, लेकिन केवल महिला लोग ही भर सकती हैं, वो भी सब महिला नहीं है, ठीक है। तो क्या है इसका फंडा, क्या इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कैसे अप्लाई करना है, कितने दिन में पैसा मिलता है, सारा जानकारी इस वीडियो में बताएंगे दोस्तों। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो सबसे पहले वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको पेमेंट प्रूफ दिखा देते हैं कि इस योजना के अंतर्गत पैसा मिला है। का कन्या उत्थान योजना है, ठीक है। इस योजना के अंतर्गत आपको तीन हजार रुपया दिया जाता है सरकार की तरफ से, ठीक है। तो सबसे पहले नोटिफिकेशन देख लीजिएगा, मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के अंतर्गत जो अगर आप अप्लाई करते हो तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जब आपके घर में बेटी जन्म लेती है तो उस समय सरकार आपको दो हजार रुपया फ्री ऑफ कॉस्ट दे देता है, ठीक है। मुझे मिला हुआ है, पेमेंट प्रूफ अभी आपको हम दिखाएंगे, ठीक है। एक हजार रुपया एक वर्ष के बाद फिर आपको मिल जाता है। तो पहले जो मिला है वो दिखा देते हैं, बाद की बात बाद में करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मेरा देख लीजिएगा। तो अब यहाँ पर हम मोबाइल फोन को ओपन करते हैं, अब आपको दिखाते हैं कि मुझे पेमेंट मिला है या फिर नहीं मिला है। तो यहाँ पे देखिए हम मैसेज बॉक्स को ओपन कर लिए हैं। अब देखिए पेमेंट तो मुझे बहुत दिन पहले मिला है, तो उसको लिए मतलब उनको सर्च करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम कन्या डाले हैं, केवल सर्च किए हैं, मैसेज जो आया है डायरेक्ट आपको हम सर्च करके दिखा रहे हैं, ठीक है। तो जो मुझे पेमेंट मिला हुआ है, पेमेंट का मैसेज आप यहाँ पर देखिए, इसको बढ़िया से देखिए, हाईलाइट कर दिए। अब पढ़िए यहाँ पे क्या कह रहा है कि दो हज़ार जो है मुझे क्रेडिट हुआ है, कहाँ से मिला है, तो एम एम कन्या उत्थान योजना, मतलब मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के अंतर्गत जो मुझे दो हज़ार रुपया मिला हुआ है, ठीक है। इसमें कोई संकोच नहीं है। आप देखिए पेमेंट दोस्तों बहुत दिन पहले मिला था मुझे, लेकिन अभी जो है इसमें आवेदन फिर से स्टार्ट हो चुका। तो आप ये बात को समझ गए कि पेमेंट इसमें रियल में भाई मिलता है। दोस्तों अब आपको यकीन हो गया होगा कि भाई रियल में पेमेंट मिलता है, ठीक है। वैसे हम आप लोगों को पागल बनाते ही नहीं है कभी, ठीक है। तो आप लोग अप्लाई कर दीजिए। देखिए अप्लाई करने में किसी प्रकार का चार्ज वगैरह तो करता नहीं है, ठीक है। अप्लाई कर दीजिए। योजना के बारे में सबसे पहले समझ लीजिए, ठीक है। जैसे कि हम आपको बता चुके हैं कि देखिए अगर आपके घर में अभी बेटी जन्म ली है, ठीक है, उनका उम्र जो है वो एक साल से कम है, ठीक है, अभी अभी बेटी जन्म लिया फिर दो चार महीना हो गया, यानी कि एक साल से कम है, अगर आप इस योजना के अंतर्गत अप्लाई करते हो ना भाई साहब, तो आपको दो हज़ार रुपया मिल जाता है, ठीक है। कब मिलता है, एक से दो महीना लग जाता है आपके अकाउंट में पैसा आने में, ठीक है। इस बात को आप समझ चुके हैं। तो आप देखिए इसके लिए अप्लाई कैसे करना है, यहाँ पे आना है इसके वेबसाइट पर। कैसे आना है, गूगल क्रोम ओपन करिए, मोबाइल फोन से भी इसको आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। गूगल क्रोम ओपन करिए, सर्च बार में टाइप करिए आई सी डी एस बिहार, इतना डाल करके सर्च करना है। ऊपर में लिंक आएगा आंगन लिखा हुआ, ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो इस प्रकार से वेबसाइट ओपन हो जाएगा। जब दोस्तों वेबसाइट ओपन हो जाएगा इस प्रकार से, तो आपको क्लिक करना होगा फर्स्ट वाला लिंक पर, जैसे लिखा हुआ यहाँ पर ऑनलाइन भरने का प्रपत्र के लिए यहाँ क्लिक करें थे, इस पे आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे आपका फॉर्म जो भरने के लिए ओपन हो जाएगा। इस योजना के अंतर्गत आप जीरो से लेकर के दो वर्ष बच्ची के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ध्यान में दोस्तों रखिएगा जब एक वर्ष से ज्यादा आपका अगर बेटी हुआ तो उस कंडीशन में आपसे जन्म प्रमाण पत्र मांगा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा दो हज़ार तेईस और चौबीस मतलब डला हुआ है, इनको आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर केवल जो है योजना में आपको डालना है, क्या डालना है, जीरो से एक अगर आप सेलेक्ट करते हो तो आपको जन्म प्रमाण पत्र नहीं देना है, अगर एक से दो वर्ष वाला सेलेक्ट करते हो तो जन्म प्रमाण पत्र लगाना पड़ेगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग इनको सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लिए हैं। अब आपको यहाँ से अपना बिहार में जो भी आप लोग का जिला होगा वो जिला को यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। जिला सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे परियोजना ब्लॉक आ जाएगा, तो ब्लॉक को आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। ब्लॉक डाल देने के बाद यहाँ पर जो अपना एरिया सेलेक्ट कर लीजिएगा, आप कौन सा क्षेत्र से आते हैं, ग्रामीण से या फिर शहरी से, तो उनको आप सेलेक्ट करेंगे। पंचायत आपको यहाँ से डाल देना है, जो भी आप लोग का पंचायत होगा, गांव का चुनाव कर लीजिएगा, जो भी आप लोग का गांव होगा, ठीक है। आप यहाँ से वार्ड को सेलेक्ट कर लीजिएगा। जो भी जानकारी दोस्तों हम डाल रहे हैं वो डेमो जानकारी है, आप लोग ये मत सोच लीजिएगा कि हम रियल डाल रहे हैं, ठीक है। केवल डाल करके आपको हम समझा रहे हैं, ठीक। यहाँ पर जो है माता का आधार नंबर आपको डालना है, ठीक है। तो यानी कि जो भी बच्ची का माँ होगा उसका आधार नंबर आप इस वाले बॉक्स में डालेंगे, इस वाले बॉक्स में आधार नंबर डालेंगे, वेरीफाई वाले बटन पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ से जो अपना आंगनबाड़ी को आंगनबाड़ी कोड को सेलेक्ट करेंगे। देखिए जब आप यहाँ पर माता का नाम और आधार नंबर डाल के वेरीफाई करेंगे तो ये बॉक्स जो है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अपना आंगनबाड़ी को सेलेक्ट कर लीजिएगा, जो आंगनबाड़ी पे जाती थी महिला चेकअप वगैरह के लिए, इंजेक्शन लगवाने के लिए, ठीक है, तो वो आंगनबाड़ी को आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे शिशु का नाम जो कि बच्चे का क्या नाम है वो नाम यहाँ पे इंग्लिश में टाइप करेंगे, शिशु का नाम जो है वो हिंदी में इस साइड में टाइप करेंगे, ठीक है। पिता का नाम यहाँ पे डालेंगे, जो भी बच्ची का पिता होगा उनका पिता का नाम इंग्लिश में इस बॉक्स में डालेंगे और हिंदी में यहाँ पे डालना, ठीक है। अब यहाँ पे माता का नाम आपको डालना है, ठीक है, इंग्लिश में, लेकिन बैंक पासबुक पे जो नाम होगा वो वाला यहाँ पर डाल दीजिएगा, ठीक है। फिर से यहाँ पे हिंदी में माता का नाम ही डाल दीजिएगा। यहाँ पे जन्म निबंधन संख्या अगर आपको पता है तो डालिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। प्रसव का तिथि आपको यहाँ पे डाल देना है कि कब प्रसव हुआ है, ठीक है। यहाँ से अपना कास्ट को सिलेक्ट कर लीजिएगा, आप कौन से कैटेगरी से आ रहे हैं, ठीक है। ये डाल देने के बाद यहाँ पर एक मोबाइल नंबर मेंशन कर दीजिएगा इस बॉक्स में। यहाँ पे बताया गया है कि माता की मृत्यु की स्थिति में, ठीक है, अगर देखिए कभी कभार हो जाता है, बाय the way ऐसा केस बहुत जगह हो जाता है कि मतलब जो है प्रसव के समय में मतलब माता का जो है वो डेथ हो जाता है, ठीक, मतलब उसका देहांत हो जाता है। अगर वैसा केस होगा तो बॉक्स पे टिक करिएगा, ठीक है, और यहाँ पर जो है मेंशन कर दीजिएगा किस कारण कैसे क्या हुआ नहीं हुआ, मतलब माता का डेथ, वो आप यहाँ पर मेंशन करोगे, नहीं होगा तो इसको अनटिक ही रहने दीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो है बैंक खाता अपना अकाउंट नंबर टाइप करिएगा, जो मतलब यहाँ पे माता का ही अकाउंट नंबर आपको मेंशन करना है, जो बच्ची की माँ होगा, ठीक है, उनका अकाउंट नंबर टाइप करेंगे, आईएफएससी कोड इस वाले बॉक्स में फिल करेंगे, यहाँ पर आईएफएससी कोड सत्यापित करें पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक आपका बैंक का डिटेल्स यहाँ से फैच कर लिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ से अपना बैंक को चुनाव कर लीजिएगा, कौन सा बैंक अकाउंट में आप लोगों का खाता होगा। यहाँ पर जो है जन्म प्रमाण पत्र बच्चे का मांगा गया है। जब आप देखिए यहाँ पर नीचे में स्टार मार्क आगे में नहीं लगा हुआ है, ठीक है। जब आप यहाँ पर जीरो से एक वाला आप सेलेक्ट किया है ना, तो जीरो से दो वाला सेलेक्ट करेंगे तो वहाँ पे रेड स्टार लग जाएगा। देखिए यहाँ पे रेड स्टार लग गया तो मतलब ये मैंडेटरी है। अगर जीरो से एक वाला को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे तो जन्म प्रमाण पत्र देने का कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर इनको छोड़ दीजिएगा, केवल माँ के साथ में जो है बच्चे का तस्वीर अपलोड आपको करना है। कैसा, देखिए थोड़ा दिखा देते हैं आप। इस प्रकार का तस्वीर जो दोस्तों ले लेना है, ठीक है। माँ के साथ मतलब बच्चे का फोटो, माँ भी रहना चाहिए और बच्चे भी रहना चाहिए। इस प्रकार का फोटो आपको अपलोड कर देना है, ठीक है। यहाँ पर फोटो का जो है आकार बताया गया, जेपीजी में अपलोड करिएगा, दो सौ केबी से कम का होना चाहिए। मूलभूत रिकॉर्ड करें पर सेव आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे क्लिक करोगे तो आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, मोबाइल नंबर आपका हो जाएगा, यूजर आईडी और पासवर्ड आपको मिलेगा चार अंक का, ठीक है। इसको लॉगिन फिर से आपको कर कर दोबारा जो है सबमिट करना पड़ेगा। कैसे करना है, जब यहाँ पर क्लिक कर दोगे तो आपका फाइनल रजिस्ट्रेशन हो गया। फिर से आना यहीं पर और आपको क्लिक करना होगा जो लिखा हुआ है पहले से रजिस्टर्ड यूजर लॉगिन करने के लिए क्लिक करें, तो इस पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना, ठीक है। अब यहाँ पर ऊपर में अपना यूजर आईडी डालोगे, ठीक है, और पासवर्ड आपको डाल देना है जो आपको मिला होगा, ये कैप्चा को इस वाले बॉक्स में डाल देना है और लॉगिन पर क्लिक कर देना है। तो लॉगिन कर लोगे तो लॉगिन हो जाएगा। अब आपको जो है फाइनल सबमिट करने का ऑप्शन यहाँ पर दिखा देगा। यहाँ पर इसलिए नहीं दिखा रहा है दोस्तों क्योंकि ये फॉर्म जो है ऑलरेडी सबमिटेड है, ठीक है, इस वजह से यहाँ पर नहीं दिखा रहा है, लेकिन आपको यहाँ पर फाइनल सबमिट का ऑप्शन दिखाएगा, उस पर क्लिक करके फाइनल सबमिट आपको सिंपल सा कर देना है, ठीक है। जब आप फाइनल सबमिट कर दोगे तो आपका खेल खत्म हो गया, केवल वेट करना है दो से तीन महीना, ठीक है। मतलब तीन महीना तो नहीं बोल सकते, मेरा पेमेंट जो दोस्तों एक से डेढ़ महीने के अंदर अंदर ही आ गया था, लेकिन ध्यान में रख लीजिएगा आपका आधार मतलब बैंक अकाउंट जो है वो आधार एनपीसीआई लिंक होना चाहिए, ठीक है, तभी जाकर के ये पेमेंट डलेगा, नहीं तो पेमेंट नहीं डलेगा और बाद में कमेंट करोगे यार तुमने तो चूतिया बना के मुझे भाग गया, ठीक है। ऐसा दोस्तों कुछ भी नहीं है। देखिए जो भी सरकार का योजना होता है अगर उसके उसके रिकॉर्डिंग अगर हम चलते हैं तो उस योजना का लाभ हम ले पाते हैं, अगर अपने मन मुताबिक चलते हैं तो भाई तुम जानो अपना काम जानो, ठीक है। तो वही हम आपको बोल रहे हैं कि सरकार के हिसाब अगर सरकार का लाभ लेना है तो उसके हिसाब से चलना होगा, ना कि अपने हिसाब से, ठीक है। तो सारा प्रोसेस दोस्तों इस वीडियो में आप लोग को बता चुके हैं। I hope दोस्तों ये जानकारी आप लोग को अच्छा लगा होगा, तो प्लीज वीडियो को लाइक करके दीजिएगा और चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब अवश्य ही कर दीजिएगा। वैसे दोस्तों हम आप लोगों के लिए ऐसा ही वीडियो लाते रहते हैं कि फ्री ऑफ कॉस्ट कैसे सरकार का पैसा लेना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को करते हैं एंड। अपने पूरा वीडियो को वॉच किए हो तो वीडियो देखना आपका तहे दिल से धन्यवाद। मिलते हैं दोस्त किसी और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।